Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो आज स्टार्ट करते हैं हम लोग pharmacotherapeutics का 2D, यानी कि चैप्टर जो हमारा है टू, टू का डी पार्ट और लेक्चर नंबर 4, ठीक है, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं stroke. अगेन ये भी क्या है, एक central nervous system, यानी कि हमारा ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम है। और stroke तुम लोग बहुत सुनते होगे, stroke पड़ गया, stroke आ गया, है ना। हो सकता है एग्जैक्ट चीजें क्लियर ना हो, तो आओ देखते हैं एग्जैक्टली stroke होता क्या है। तो देखो, अगर हम यहां समझ लें कि stroke है क्या, तो stroke का सिंपल सा कॉन्सेप्ट क्या है, सिंपल, अगर जो दिमाग में नसें जा रही हैं वो किसी वजह से ब्लॉक हो गई, ठीक है। थ्रोम्बस, थ्रोम्बस पढ़ चुके हैं हम लोग, बोलो हाँ, pharmacotherapeutics में थ्रोम्बस पार्ट पड़ा हुआ है ना, जो क्लॉटिंग से हो जाती है, वो यहां जम गया। जमने की वजह से आगे क्या हुआ, खून की सप्लाई नहीं हो पाई, तो एनॉक्सिया हो गया, ऑक्सीजन की कमी हो गई है। अब इसकी वजह से क्या हो गया, यहाँ पे खून की सप्लाई और ग्लूकोज वगैरह कम पड़ गया, तो यहाँ पे क्या है, ब्रेन के जिस हिस्से में ये चीज कम पड़ जाएगा, वो जो ब्रेन का वो वाला पार्ट बॉडी के जिस पार्ट को कंट्रोल करता होगा, बॉडी के वो पार्ट काम करना बंद कर देंगे। तो यही होता है stroke. ब्रेन के किसी खास हिस्से में खून की सप्लाई बंद हो जाती है, या उल्टा हमारी कोई नस गलती से क्या है, फट गई, रप्चर हो गई, तो यहां से क्या निकलेगा, खून निकलना स्टार्ट होगा, और ये खून धीरे धीरे हमारे ब्रेन में सेल्स के बीच में और नसों के बीच में जमना स्टार्ट हो जाएगा, और वो प्रेशर डालेगा। प्रेशर पड़ने की वजह से जो दूसरी नसें हैं वो दबेंगी और ब्लॉक होना स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो जब खून कटता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, हेमरेज कहते हैं। ये वर्ड अच्छे से जानते हैं हम लोग, a rupture of the vessel. Brain में या कहीं पे थ्रोम्बस जम जाए, खून की सप्लाई बंद हो जाए या कोई नस फट जाए, तो वो किसकी कैटेगरी में आता है, stroke की कैटेगरी में आता है, ठीक है। ये इस्केमिक stroke है। इस्केमिया मतलब यहां पर क्या है, ऑक्सीजन की कमी हो गई, और ये हेमरेजिक stroke है क्योंकि यहां पे ब्लड के रप्चर होने की वजह से, मतलब ब्लड वेसल के रप्चर होने की वजह से क्या हुआ, हमारा stroke पड़ा हमको, ठीक है। तो stroke पड़ने के दो कारण है, इसमें फर्दर और वैरायटी है और कैटेगरी, हमें उतना डिटेल में नहीं जाना है, हमें सिंपल समझना था कि stroke होता क्या है। तो stroke क्या होता है, आओ समझें। stroke और सेरेब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट, इसको हम ऐसे भी कहते हैं, है ना, सेरेब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट। जब एक्सीडेंट होता है तो उस पार्ट में क्या होता है, कई बार ब्लीडिंग वगैरह होती है तो जम जाता है, तो दोनों नाम से जानते हैं हम लोग, stroke कह लो या सेरेब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट कह लो। Is defined as the clinical syndrome, एक क्लिनिकल सिंड्रोम है, ठीक है। सिंड्रोम का मतलब समझते हो ना, एक डिजीज ना होकर कई सारी चीजों का, कई सारी चीजों की वजह से कोई चीज घटती है, कई सारी, अ, बीमारियों की वजह से कोई चीज घटती है तो सिंड्रोम कहलाती है। Defined as a clinical syndrome of rapid onset of cerebral deficit lasting more than 24 hours. Cerebral deficit मतलब कि वहां पर जो सेरेब्रल वाला पार्ट है वहां पर डेफिसिट, कमी आना स्टार्ट हो गई है, ठीक है। किसकी कमी हो जाएगी, ऑक्सीजन की। लास्टिंग मोर देन 24 our और लीडिंग टू डेथ, या तो 24 घंटे से ज्यादा ऑक्सीजन की सप्लाई बंद है वहां पर, ठीक है, या ठीक है, या अल्टीमेटली क्या हो जाए, किसी इंसान की डेथ हो जाए with no apparent cause other than the vascular one. कोई और कारण नहीं था, केवल क्या कारण था, वस्क्यूलर वन। वस्क्यूलर मतलब समझ रहे हो ना, ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम थी, या तो खून की सप्लाई पहुँची नहीं वहाँ तक, ठीक है, या खून इकट्ठा होकर के जम गया पूरे ब्रेन में, जिसकी वजह से उसने बाकी चीजों को ब्लॉक कर दिया, है ना। बाकी जो नसें वगैरह थी वो क्या हो गई, फिर ब्लॉक होना स्टार्ट हो गई, सेल्स के बीच में खून जमना स्टार्ट हो गया। तो कहीं ना कहीं क्या है, stroke कुछ नहीं है, सेरेब्रल डेफिसिट, यानी कि सेरेब्रल वाले पार्ट में कमियाँ, मेनली किसकी, ऑक्सीजन की और ग्लूकोज वगैरह की कमी हो जाती है, जो 24 घंटे ज्यादा हो या उसकी वजह से डेथ हो जाए, ठीक है। कारण केवल क्या रहेगा, वस्कुलर वन, यानी कि ब्लड की वजह से, इसका सारा रिलेशन किसकी वजह से होता है, ब्लड की वजह से। A stroke is rapid loss of brain function, ये जिसको टफ लगे वो इसको लिख सकता है। stroke एक rapid loss of brain function है, ब्रेन अपना काम करना बंद करता है due to the disturbance in the blood supply, क्योंकि ब्लड की सप्लाई में डिस्टर्बेंस हो गई है to the brain. A stroke happens when blood flow to the part of the brain stop. कब stroke पड़ता है, जब जो ब्लड फ्लो करता है ब्रेन के किसी पार्ट में, है ना, पूरे ब्रेन में क्या है, ब्लड सप्लाई हो रही है, अब किसी पार्ट में ब्रेन ब्लड जाना किसी वजह से बंद हो गया, and it is sometimes called brain attack, और इसी को हम लोग कई बार ब्रेन अटैक भी बोलते हैं। तो टाइप्स ऑफ stroke, तो सिंपल कहानी क्या समझोगे, कुछ मत लिखना, कुछ समझ में ना आए तो सिंपल क्या लिखना है, when blood flow stops in a some और other part of the brain, brain के किसी पार्ट में जब ब्लड की सप्लाई रुक जाती है, कारण दो होते हैं, थ्रोम्बस या रप्चर ऑफ वेसल, दो कारण होते हैं इसके, ठीक है ना। तो टाइप्स ऑफ stroke हमने पढ़ लिया, ठीक है, बात समझ में आ गई। stroke में सिंपली क्या है, सिंपली क्या है, ब्लड की सप्लाई रुक गई है, क्लियर है, stroke कहलाता है वो। आगे एटियोलॉजी की बात करें, क्यों ऐसा होता है, तो पहला कारण इसका जेनेटिक फैक्टर है, ठीक है। इस जेनेटिक फैक्टर की वजह से डिजीज पैदा होती है, जैसे कि सबसे बड़ी क्या है, एथेरोस्क्लेरोसिस, नसों में जमना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है ना। स्मॉल वेसल डिजीज, जो छोटी छोटी नसें होती है, हम लोग प्लेक, जो प्लेक वगैरह है नसों के अंदर जो जम जाता है, उसको हम पढ़ चुके हैं कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में। कार्डियक डिजीज वही वाला पार्ट आ गया, कार्डियक के जो नसें होती है वहाँ पे जो प्लेक जम जाता है या क्या कहते हैं थ्रोम्बस जम गया या कोई और चीज अपना जो लिपिड जम गए हैं, वो कई बार टूट टूट के निकल करके कहाँ पहुँचते हैं, ब्रेन में पहुँच जाते हैं। बा, बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से ये डिजीज पैदा हुई। अब रिस्क फैक्टर की बात करें अगर हम लोग, तो रिस्क फैक्टर में क्या है, जिन लोगों को हाई बीपी, देखो हाई बीपी भी कार्डियक डिजीज है, डायबिटीज अपना अलग हो गया, smoking, obesity, lipid profile, lipid profile भी कहीं ना कहीं कार्डियक से जुड़ी हुई है, एथेरोस्क्लेरोसिस से जुड़ी हुई है, हेमेटोलॉजिकल जो ब्लड की प्रॉब्लम्स होती हैं और कुछ अदर फैक्टर्स हैं। इन सब की वजह से इन सब की वजह से क्या होता है, कई बार लार्ज आर्टरी तो आर्टरी एम्बोलिज्म, एम्बोलिज्म पता ना क्या होता है, जो क्लॉट का टुकड़ा टूट करके बाहर निकल जाता है, फिर वो ब्लड में फ्लो करता हुआ चला जाता है। लार्ज आर्टरी में से तो निकल जाता है, बट आगे जाकर के पतली वाली आर्टरी में जाके फंस जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो ये एम्बोलिज्म वाले पार्ट ये सब हम लोगों ने कहाँ पढ़ रखे हैं, जब हम लोगों ने बीपी वगैरह के पार्ट पढ़ा था, जब हमने इसी में पहले वाले चैप्टर जो थे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम वाले, उसमें ये सब चीजें कवर की हुई हैं। स्मॉल वेसल ऑक्लूजन है ना, न यहाँ जो चीज जमी हुई होती है प्लेक वगैरह या थ्रोम्बस वगैरह, वो यहाँ टूट टूट जाता है इस तरीके से, दैट इज ऑक्लूजन और रप्चर। कार्डियक एम्बोलिज्म, हेमोडायनेमिक और अदर। तो ये कहीं ना कहीं सारी चीजें वो हैं कि कोई चीज जो जम गई है यहाँ पर, लिपिड हो सकता है, थ्रोम्बस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, क्लॉट हो सकता है खून का, वो क्या है निकल करके चलना शुरू कर देता है और आगे जाकर के जो पतली आर्टरी होती है उनमें जाकर के फंस जाता है। तो कई ज्यादातर क्या होता है, हार्ट के जो क्लॉट होते हैं वो निकल करके ब्रेन में पहुंचते हैं, ठीक है, इसीलिए यहां पर कार्डियक डिजीज का जिक्र हो रखा है। अब ये थोड़ी फोटो दे रखी है, इसकी तुम्हें फोटो को जो पिक्चर है इसे समझना है। इस्केमिक में ऑक्सीजन की वजह से थोड़ा व्हाइट व्हाइट रहता है और हेमरेजिक में थोड़ा सा क्या हो गया, काला पड़ गया। काला क्यों पड़ गया? क्योंकि खून जमा है, है ना, खून कहीं भी जम जाता है तो पता है चोट लगती है, खून जमता है तो पहले नीला पड़ता है, काला पड़ता है, ठीक है। तो ये एटियोलॉजी थी हमारे पास, कौन क्या क्या कारण है इसके, कोई चार पांच इसके याद कर लोगे। आगे आते हैं, नेक्स्ट है पैथोजेनेसिस, वेरी सिंपल। अब यहां पे क्या याद रखना है, small artery occlusion, large artery atherosclerosis, cardiac aortic embolism और हैमरेज हो गया है या कोई अननोन कारण है, ठीक है। मैं क्या बोलता हूं, इनको एक साथ एक डब्बे में लिख करके ऐसे बंद करके लिख सकते हो और फिर ऐसे नीचे एरो लगा सकते हो। इन सब की वजह से इंपेयर्ड ब्लड सप्लाई हो जाएगी, ब्रेन के अंदर ब्लड की सप्लाई अफेक्ट करेगी, डिक्रीज सेरेब्रल ब्लड फ्लो, और खास करके जो सेरेब्रल वाला पार्ट है ब्रेन का, वहां पे ब्लड की सप्लाई कम हो जाएगी। ब्लड की सप्लाई कम होने की वजह से O2 और ग्लूकोज उस लोकेशन में क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, ऑक्सीजन की सप्लाई कम पड़ जाएगी, ग्लूकोज की सप्लाई कम पड़ जाएगी। अब क्या होगा, लॉस ऑफ फंक्शन, वो, वो जो ब्रेन का वो वाला पार्ट है जो फंक्शन कंट्रोल करता है उसका लॉस हो जाएगा, with symptoms related to the function of the affected brain tissues. Brain का जो पार्ट में जाकर के जमा हुआ है वो जिसको कंट्रोल करता है वो वाले सारे फंक्शन अफेक्ट हो जाएंगे और अल्टीमेटली क्या पड़ता है, stroke पड़ता है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ठीक है। तो कई बार तुम लोगों ने देखा होगा stroke में, जैसे कई बार किसी को stroke पड़ जाता है, मूवी वगैरह हम देखते हैं इस तरह से, आ, मैं थोड़ा बता रहा हूँ, इसका मजाक मत बनाना किसी का। जैसे कई बार देखो ना, ऐसे ऐसे करके हो जाता है, बोल नहीं पा रहा है, तो ब्रेन के जिस पार्ट में हुआ है वही वाला पार्ट क्या होता है, जैसे ये हो गया, जीभ कई बार बाहर निकल आती है या हाथ ऐसा हो जाता है, तो जिसको हम कई बार कहते हैं कि पैरालिसिस हो गया है, फालिस मार गई है। तो ये सारे stroke में आता है, जिस पार्ट में जाकर के वो क्लॉट जमा हो जाएगा वही वाला पार्ट ब्रेन का, अगर ये वाला पार्ट याली मसल्स को कंट्रोल करता है, ठीक है, अब याली मसल्स कंट्रोल नहीं हो रही तो लटक जाती है इस तरीके से, ठीक है ना। तो ये सारे क्या है, stroke के लक्षण होते हैं सारे। नाउ क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, Symptoms depend on the location and size of the affected area. Symptom depend करेगा कि कौन से लोकेशन, ब्रेन के कौन से लोकेशन पे, ठीक है ना। तो हम क्लिनिकल मैनिफेस्ट ऐसे नहीं कह सकते कि पूरी बॉडी में कुछ भी लक्षण देख सकते हैं, क्योंकि ब्रेन का जो पार्ट में अफेक्ट करेगा उसी हिसाब से लक्षण दिखाई पड़ेंगे हमको, ठीक है। जैसे कि नंबनेस, सुन्नपन हो सकता है वो जगह सुन्न हो जाए। Weakness of muscles of face, मैंने बताया ना फेस की मसल वीक हो जाती है, ऐसे करके कुछ लोगों का चेहरा देखा होगा कभी, हंसना नहीं है, फिर बता रहा हूँ, बस मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ जैसे कि तुम लोग को चीज़ याद आए। चेहरा ऐसा हो जाता है कई लोगों का, इस तरीके से मुंह हो जाता है, तो ये इसी कारण है ना, मसल्स वीक हो जाती हैं आर्म की, लेग की, स्पेशली वन साइड, खासकर एक साइड, है ना। कुछ लोग ऐसे टेढ़े से हो जाते हैं, ऐसे करके हाथ नहीं चल रहा करके, तो जिस साइड का ब्रेन का पार्ट, मतलब एक ही साइड रहता है, जो पार्ट में क्लॉट जमता है उसी हिसाब से दिक्कत आती है। कंफ्यूजन और change in mental status, confusion होना स्टार्ट होती है, मेंटल स्टेटस चेंज हो सकता है। ट्रबल इन स्पीकिंग, बोलने में दिक्कत आ सकती है, जब मुंह या जीभ हल्की सी जीभ का कंट्रोल ही नहीं रहा है तो बोलने में दिक्कत आएगी। अंडरस्टैंडिंग स्पीच, है ना, बोल नहीं पाएगा अच्छे से वो। डिफिकल्टी इन वॉकिंग, चलने में दिक्कत आ सकती है, डिजी चक्कर आ सकते हैं, लॉस ऑफ बैलेंस और कोऑर्डिनेशन, चलते फिरते से दिक्कत आएगी, सही से प्रॉपर चल नहीं पाएगा। सडन सीवियर हेडेक, अचानक से सर में तेज दर्द हो सकता है। परसेप्चुअल डिस्टर्बेंस, जो चीज परसीव करता है, सामने कोई चीज देख रहा है, हो सकता है उसको प्रॉपर वो चीज ना दिख रही हो, सामने कोई इंसान खड़ा है उसको प्रॉपर देखने में दिक्कत आ सकती है, ठीक है ना। उसका जो परसेप्शन है, सामने वाली चीज को परसीव करने का जो प्रॉब्लम है वो हो जाएगा कि सामने जो चीज है उसको प्रॉपर परसीव नहीं कर रहा है। परसीव करने का मतलब ही यही होता है, जो चीज जैसी है वो वैसी ही दिखाई पड़े। मेरे सामने ये पेन है तो पेन की तरह दिखाई पड़े, अब ऐसा ना लगे कि ये पेंसिल दिख रहा है, कहीं मोटा दिख रहा है, पतला दिख रहा है, इस तरह से नहीं होना चाहिए, तो वो परसेप्चुअल डिस्टर्बेंस के अंदर आ जाएगा। ना नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट जैसे बताया वही है, स्पीच थेरेपी, बोलने की थेरेपी वाली होती है, कैसे बोला जाए उसका डॉक्टर बताते हैं। साइकोलॉजिकल थेरेपी, आपको मेंटल तौर पे स्ट्रॉन्ग किया जाएगा। स्ट्रोक रिहेबिलिटेशन, है ना, स्ट्रोक को वापस से रिहेबिलिटेट किया जाएगा, यानी ठीक करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। फिजिकल थेरेपी होती है, हाथ पैर जिसमें हाथ पैरों में दिक्कत आ गई है उसको वापस से चलाने फिराने की कोशिश की जाती है। ऑक्यूपेशनल थेरेपी, अगेन वही ऑक्यूपेशनल थेरेपी जहां पे आप वर्क कर रहे हैं, ठीक है ना, उससे रिलेटेड आपकी थेरेपी रहती है। थेरेपी का मतलब होता है उससे रिलेटेड आपको काम या टास्क या एक्सरसाइज कराई जाती है जिसकी वजह से आप वहां पर कंफर्ट फील करते हैं और अपने आप को बेटर कर पाते हैं। फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट क्या, थ्रोम्बोलाइटिक। थ्रोम्बोलाइटिक कौन होते हैं? जब ब्लड के क्लॉट को तोड़ दें, गला दें। स्ट्रेप्टोकाइनेस, यूरोकाइनेस, ये बड़े कॉमन है। एल्टीप्लेस, रिटेप्लेस, ये स्ट्रेप्टोकाइनेस तो सुन भी रखा होगा तुम लोगों ने। एंटीप्लेटलेट एजेंट, है ना, अगेन हमको अल्टीमेटली करना क्या है, जो ब्लड वहां जम गया है उसको तोड़ना है, तो एंटीप्लेटलेट, थ्रोम्बोलाइटिक, एंटीकोगुलेंट, जो कोगुलेट नहीं होने देंगे ब्लड को, इसमें वारफेरिन बड़ा कॉमन है, ये तो पक्का याद रखेंगे, स्ट्रेप्टोकाइनेस और वारफेरिन। एस्प्रिन सुना होगा, हार्ट पेशेंट को ज्यादातर दिया जाता है, ब्लड को पतला करता है, ठीक है ना। H M G coenzyme A, hydroxy methyl glutaryl coenzyme A, reductase inhibitor, ठीक है ना।
जैसे कि अपना अटोरवास्टेटिन, बड़ा कॉमन है अटोरवास्टेटिन, रोसुवास्टेटिन और सिमुवास्टेटिन, ये सब हम लोग कहीं ना कहीं पीछे पढ़ चुके हैं। AC angiotensin converting enzyme inhibitor है ना, यानी कि जो एंजियोटेंसिन को कन्वर्ट करने से रोकेगा, ठीक है, जिसमें पेरिडोप्रिल और इनालाप्रिल आते हैं। नाउ एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर, यानी कि एंजियोटेंसिन अगर बन गया है तो उसके आगे जो रिसेप्टर है ना उसको ब्लॉक कर देगा, तो अल्टीमेटली हमको एंजियोटेंसिन को रोकना है। तो इस तरीके से ये फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट है कि किस किस तरीके से हमको अल्टीमेटली मुद्दा क्या है कि हमें किसी तरीके से उस ब्लड के क्लॉट को तोड़ना है ताकि वहां ब्लड की सप्लाई इजीली हो सके। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो ये लेक्चर भी हमारा खत्म होता है, छोटे छोटे लेक्चर बनेंगे सारे अब आगे, ठीक है ना। मेन मेन चीजें ही पढ़नी हमको, जो हमेशा बताता हूं मैं, पैथोजेनेसिस पे खास ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। मान के चलो कम से कम सात आठ पैथोजेनेसिस आएंगी आएंगी, तीन तीन नंबर में होंगी वो, ठीक है ना। तो बहुत अच्छे से पैथोजेनेसिस पे फोकस करना है हम लोगों को। क्लियर है? और पीछे दे रखा है हथियार, मेरा नंबर, लेक्चर का नोट्स, ऐप और रिवीजन जो तुमको करना है, ठीक है ना। तो पढ़ना है और रिवाइज करना है। All the best.